तो थोड़ा सा शर्म कर लो, थोड़ा सा पैसा बचाने के चक्कर में पूरे घर की लंका मत लगवा दो। नमस्कार, 2024 में मजबूत घर कैसे बनाएं Part -4 में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। थर्ड पार्ट में हमने देखा कि एक मजबूत और भूकंप रोधी Plinth beam किस तरीके से बनाते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब चलिए आज के वीडियो में हम देखते हैं कि एक मजबूत और भूकंप रोधी घर की दीवार हमें किस तरीके से बनानी चाहिए, दीवार बनाते समय किन किन बातों का ध्यान देना चाहिए, कहां पर कितनी मोटी दीवार बनानी चाहिए, दीवार बनाते समय किस रेशियो का मोर्टार यानी कि मसाला यूज करना चाहिए और दीवार में क्रैक ना आए इसके लिए आपको क्या-क्या करना चाहिए, एक एक पॉइंट हम आपको प्रैक्टिकल तरीके से बताएंगे। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। वीडियो की शुरुआत करने से पहले आप सभी से बस छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को लाइक करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे आगे आने वाली अच्छी अच्छी वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिलती रहे। तो पॉइंट नंबर वन की बात करें तो आप कहीं की भी दीवार बना रहे हैं तो दीवार बनाने में कुछ इस तरीके से ईंट का उपयोग किया जाता है। तो दीवार बनाने से पहले आपका नैतिक कर्तव्य है कि आपको ईंट को कुछ इस तरीके से भिगो लेना है। बहुत सारे लोग इसको फालतू समझते हैं कि ईंट को भिगोकर अपना टाइम बर्बाद कर रहे हो, पानी बर्बाद कर रहे हो। तो मैं आपको यही बताना चाहूँगा कि सूखी ईंट किसी भी मॉइस्चर को, किसी भी नमी को अपने अंदर खींच लेती है। तो ईंट जोड़ते समय जब आप सूखी ईंट पर मसाला डालेंगे तो मसाले के अंदर की जो नमी होगी उसको ईंट अपने अंदर खींच लेगा, जिससे मसाले की जो मजबूत होने की क्षमता होगी वो कमज़ोर पड़ जाएगी, क्योंकि मसाले को मजबूत होने के लिए पर्याप्त वाटर की ज़रूरत होती है। तो ऐसे में आपके लिए सबसे बेस्ट यही होगा कि आप दीवार बनाने से पहले ईंट को कुछ इस तरीके से बहुत ही अच्छे से भिगो लीजिए। ईंट को भिगोने के बाद नेक्स्ट स्टेप में ईंट को जोड़ने के लिए हम कुछ इस तरीके से मोर्टार यानी कि मसाला बनाते हैं, जिसमें cement सैंड यानी कि cement और रेत का मिक्सचर होता है। तो यदि आप 9 इंच यानी कि 9 इंच थिकनेस की दीवार के लिए मोर्टार यानी कि मसाला बनवा रहे हैं तो उस सिचुएशन में आपको मोर्टार यानी कि ईंट जोड़ने के लिए मसाले का जो रेशियो है वो वन फाइव या फिर वन सिक्स रखना है। वन फाइव का मतलब 1 बैग आपका cement हो गया और 5 बैग आपका सैंड यानी कि रेत हो गया। वन सिक्स का मतलब 1 बैग आपका cement हो गया और 6 बैग आपका सैंड यानी कि रेत हो गया। तो 9 इंच की दीवार जोड़ने के लिए वन फाइव या फिर वन सिक्स रेशियो का मोर्टार आप यूज कर सकते हैं, आपको किसी भी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। सेकंड पॉइंट की बात करें तो घर के अंदर की जो पार्टीशन wall होती है उसकी जो थिकनेस होती है वो साढ़े चार इंच ही रखी जाती है। तो यदि आप साढ़े चार इंच की दीवार जोड़ रहे हैं तो आपको मोर्टार यानी कि ईंट जोड़ने के लिए जो मसाले का रेशियो रखना है वो वन फोर या फिर वन फाइव रखना है। एग्जाम्पल की बात करें तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर साढ़े चार इंच की दीवार जोड़ी जा रही है और साढ़े चार इंच की दीवार जोड़ने के लिए यहाँ पर वन फोर रेशियो का मोर्टार यानी कि मसाला बनाया गया है। तो ये पॉइंट आपका 100% क्लियर हो गया कि भाई साहब आपको ईंट जोड़ने के लिए किस रेशियो के मोर्टार यानी कि मसाले का उपयोग करना है। मसाला बनाने के बाद आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरीके से ईंट को जोड़ा जाता है। तो ईंट को जोड़ते समय आपको कुछ पॉइंट का जरूर से जरूर ध्यान देना है। जैसे दो ईंट को जोड़ते समय दो ईंट के बीच में जो जगह होती है उसको आपको बहुत ही अच्छे से एकदम से कन्नी से कूट कर भरना है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि एकदम कन्नी से कूट कर भरा जा रहा है।
यदि आप कन्नी से नहीं कूटेंगे तो आप देख सकते हैं कि दो ईंटों के बीच में कुछ इस तरीके से गैप रह जाएगा, यानी कि थोड़ा सा होल बन जाएगा और जब आप प्लास्टर करेंगे तो आपका प्लास्टर वहीं पर बैठ जाएगा और प्लास्टर में क्रैकिंग आ जाएगी। तो ईंट को जोड़ते समय आप इस बात का विशेष ध्यान रखिए कि आपका मिस्त्री दो ईंटों के बीच के गैप को अच्छे से भर रहा है या फिर नहीं। एकदम कूट कूट कर भरवाइएगा, नहीं तो बाद में आप पछताएंगे और जब आप पछताएंगे तो आप अपने मिस्त्री को कोसेंगे तो उससे कुछ होने जाने वाला नहीं है। इसलिए पहले ही अपने मिस्त्री को बोल देना कि भाई दो ईंटों के बीच का जो गैप है उसको अच्छे से कूट कर भरिए। और इसके साथ साथ ईंट को जोड़ते समय कुछ इस तरीके से साहुल का उपयोग जरूर से जरूर कराना है। साहुल का उपयोग करने से आपकी दीवार एकदम सीधी बनती है। ये दीवार सीधी नहीं बनेगी तो भूकंप के समय सबसे पहले वही दीवारें गिरती हैं जो टेढ़ी होती हैं। तो आपको टेढ़ी दीवार नहीं बनानी है। आप ये चेक करिए कि भाई साहब आपका मिस्त्री दीवार बनाते समय इस तरीके से साहुल का उपयोग कर रहा है या फिर नहीं। नेक्स्ट पॉइंट ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि दीवार बनाते समय आपकी दीवार लंबाई की डायरेक्शन में एकदम सीधी बने, इसके लिए कुछ इस तरीके से थ्रेड यानी कि तागे का उपयोग किया जाता है। तो ये भी चेक कर लीजिएगा कि आपका मिस्त्री तागा लगाकर आपका दीवार बना रहा है या फिर नहीं, या फिर ईंट उठा उठा कर बस रखते चला जा रहा है। बहुत सारे मिस्त्री मैंने देखा है कि भाई ईंट उठाकर बस रखते चले जाते हैं और बोलते हैं कि भाई एकदम सीधा है, आप टेंशन मत लो, एकदम बढ़िया हम मक्खन की तरह दीवार एकदम सीधी साधी बना रहे हैं। तो ऐसा मत करना, थ्रेड लगाकर तागा लगाकर प्रत्येक स्टेप को अच्छे से जुड़वाना। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो आप देख सकते हैं कि दीवार और Column के ज्वाइंट पर कुछ इस तरीके से क्रैकिंग आ जाती है। तो इस तरीके से क्रैकिंग ना आए इसके लिए सिंपली आपको छोटा सा काम करना है। आपको Column में दीवार जोड़ने से पहले Column के सरफेस को यानी कि Column की सतह को कुछ इस तरीके से रफ कर लेना है, खुरदरा कर लेना है। आपको कन्नी या फिर किसी हथौड़े वगैरह से मारकर अच्छे से Column की सरफेस को रफ करके खुरदरा करने के बाद जब आप ईंट को जोड़ेंगे तो आपके Column और wall के जॉइंट पर कुछ इस तरीके से क्रैकिंग नहीं आएगी। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कर लीजिएगा, नहीं तो बाद में इस तरीके से क्रैकिंग आ जाएगी ना तो किसी से बोलने से कोई मतलब नहीं रह जाएगा फिर। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो आप देख सकते हैं कि डोर और विंडो यानी कि दरवाजा और खिड़की की कॉर्नर पर कुछ इस तरीके से क्रैकिंग आ जाती है। क्रैकिंग ना आए इसके लिए सिंपली आपको क्या करना है कि डोर और विंडो के बिल्कुल ऊपर आपको कुछ इस तरीके से लिंटर लगा देना है। यदि आप लिंटर लगा देंगे तो इस तरीके से क्रैकिंग नहीं आएगी। ऐसा। और दीवार बनाते समय एक चीज बहुत ही इंपॉर्टेंट है, लेने के देने पड़ जाते हैं, प्लास्टर में ऐसी की तैसी हो जाती है। दीवार एकदम चकाचक जोड़ने के तुरंत बाद आपको कुछ इस तरीके से झाड़ू जरूर से जरूर लगा देना है। झाड़ू लगाने से क्या होता है कि जो मसाला होता है यानी कि ईंट को जोड़ते समय जो मसाला बाहर की तरफ निकला रहता है, जब आप कुछ इस तरीके से झाड़ू लगाते हो तो वो गिर जाता है। अगर आप झाड़ू नहीं लगाओगे तो वही मसाला जो है दीवार के बाहर निकल जाता है। अब इससे दिक्कत ये आती है कि भाई साहब जब आप प्लास्टर करने जाते हो ना तो प्लास्टर की जो मोटाई होती है आपको बढ़ानी पड़ती है, तब जाके ईंट के तब जाकर ईंट को जोड़ते समय जो मसाला बाहर निकला रहता है ना, वो अंदर की तरफ दफन होता है। और प्लास्टर की मोटाई ज़्यादा करने के बाद प्लास्टर में क्रैकिंग आना स्टार्ट हो जाती है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट काम है, इसको करा लीजिएगा, इससे आपके प्लास्टर में क्रैकिंग नहीं आएगी और इसके साथ साथ प्लास्टर करने में माल मटेरियल भी थोड़ा कम लगेगा। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट, घर के चारों तरफ की दीवार आपको 9 इंच की जरूर से जरूर बनानी है। बहुत सारे लोग पिलर और Plinth beam पर घर बना के ये सोचते हैं कि भाई साहब अब इसको भगवान भी नहीं गिरा पाएगा। तो थोड़ा सा शर्म कर लो, थोड़ा सा पैसा बचाने के चक्कर में पूरे घर की लंका मत लगवा दो। तो घर बनाते समय कोई आपका खासम खास क्यों ना हो, चाहे जितना खास हो, अगर कोई ये बोल रहा है कि घर की चारों तरफ की जो दीवार है उसको साढ़े चार इंच में करा दो, पतली करा दो, तो भूल कर भी मत कराना। उसको बोल देना कि भाई मैं आपकी सारी बात मान लूंगा, लेकिन ये बात हम कभी नहीं मानेंगे, हमारा पैसा बर्बाद हो रहा है तो आप होने दीजिए, हम 9 इंच की दीवार बनाकर बर्बाद होना चाहते हैं, बोल देना। लेकिन घर के चारों तरफ की जो दीवार है वो 9 इंच से कम मत बनाना। पहली दिक्कत यह है कि भाई सब कमजोर दीवार होती है, कोई भी आसानी से तोड़ सकता है। मान लीजिए आप घर पर नहीं है तो कोई भी चोर उचक्का आपके घर को आसानी से तोड़कर उसमें सेंध लगाकर घर के अंदर घुस जाएगा। अब मान लीजिए आपके यहाँ ये कोई दिक्कत ही नहीं है कि आप बहुत अच्छे इलाके में रहते हैं, वहाँ चोरी वाली कोई दिक्कत ही नहीं है, तो भूकंप के समय बाहर की वही दीवारें सबसे पहले गिरती हैं जो साढ़े चार इंच की होती हैं। तो बाहर के चारों तरफ की दीवार साढ़े चार इंच बनाने के चक्कर में पूरा घर मत बर्बाद कर लेना। घर के चारों तरफ की दीवार 9 इंच की जरूर से जरूर बनवाना। तो एक दीवार बनाने के लिए जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट होते हैं हमने आपको बहुत ही अच्छे तरीके से बता दिया। और यदि आपका क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर से जरूर पूछिए। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके एक प्यारा सा कमेंट कर सकते हैं। और यदि आपको वीडियो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा तो आप सुपर थैंक्स के रूप में कुछ सहयोग कर सकते हैं। अभी के लिए बस इतना ही। अपना ख्याल रखिए और अपने मम्मी पापा का अपने से भी ज़्यादा ख्याल रखिए। इसी भाव के साथ आप सभी से विदा लेते हैं। धन्यवाद।